अब हम बात करेंगे वेरिएबल के बारे में कि JavaScript में Variables क्या होता है और उसका हम लोग यूज़ कैसे करते हैं। तो जब भी आप JavaScript में किसी दो नंबर का सम करना चाह रहे हैं या उसे डिवाइड करना चाह रहे हैं या आप कोई भी ऑपरेशन कर रहे हैं तो उसके लिए आपको कुछ स्टोरिंग मैकेनिज़्म चाहिए होगा। जैसे अगर मैं यहाँ पे दो नंबर को सम करना चाहता हूँ, एक नंबर टेन है और दूसरा नंबर ट्वेंटी है और जो इसका रिज़ल्ट आएगा वो थर्टी आएगा। अब इसको मुझे करने के लिए मुझे चाहिए होगा कि आ, इसको स्टोर करने का कोई मैकेनिज़्म हो तो वो वेरिएबल के थ्रू किया जाता है। अभी जैसे अगर मैं पहला नंबर हमारा टेन था तो मैंने var फर्स्ट दिया। फर्स्ट एक अजम्पसन है कि जो दस जो पहला डिजिट होगा उसको मैंने एज ए फर्स्ट डिनोट कर दिया और उसको स्टोर करने के लिए मैंने वेरिएबल का यूज़ किया। और ठीक सेकंड के लिए मैंने यहाँ पे सेकंड कर दिया। तो अभी क्या हुआ कि ये जो हमारा दो नंबर है वो मैंने दो वेरिएबल में रख दिया और JavaScript में वेरिएबल को var से दिखाया जाता है। ये 2015 तक था। उसके बाद हम लोग JavaScript में वेरिएबल के नाम पे let और const का यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे मैं अभी var का यूज़ करके आपको दिखा देता हूँ कि हम लोग कैसे वेरिएबल का यूज़ करते हैं। तो आप सपोज़ करिए कि हमारे पास दो नंबर है और इसका हमें सम दिखाना है, तो मैंने एक और वेरिएबल ले लिया और उसको सम दे दिया। और जब यहाँ पे मैंने सम दिया और जब मैं इस सम को प्रिंट कर रहा हूँ, इसको मैं कमेंट कर देता हूँ, तो ये अनडिफाइंड आ रहा है। अनडिफाइंड इसलिए आ रहा है क्योंकि यहाँ पे इसको कोई वैल्यू नहीं दिया गया है, तो इसलिए ये अनडिफाइंड आ रहा है। अगर इसको मुझे कुछ वैल्यू देना होगा तो मैं यहाँ पे ऐसे दे सकता हूँ कि sum is equal to first plus second. अब अगर मैं यहाँ पे देख रहा हूँ तो इसका जो सम है वो एग्जैक्टली थर्टी आ रहा है। तो यहाँ पे हमें समझ में आ रहा है कि जो वेरिएबल है वो नंबर को ऐड करने के काम में आता है, तो क्योंकि यहाँ पे मैंने नंबर का टाइप पास किया, लेकिन ऐसा नहीं है, मतलब अगर हम वेरिएबल में कुछ स्ट्रिंग वगैरह भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे अगर मैंने यहाँ पे कोर्स लिखा तो कोर्स मैं JavaScript भी लिख सकता हूँ, और जब मैं इसको देखूँगा, इसको प्रिंट कराऊँगा तो ये भी प्रिंट हो जाएगा। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे JavaScript और थर्टी दोनों प्रिंट हो चुका है। लेकिन अगर मैं दोनों को कंबाइन कर दूँ, आ, मेरा मतलब है कि मैंने कोर्स लिखा और यहाँ पे सम लिख दिया तो भी सही आएगा, ये सही आ रहा है। लेकिन यहाँ पे अगर मैं दोनों को कॉन्केनेट करूँ, मेरा मतलब है मुझे ऐड करूँ, तो ये कुछ ऐसा आता है, मतलब JavaScript थर्टी ऐसा आ रहा है। और यहाँ पे सम को हटा के अगर मैं फर्स्ट प्लस सेकंड कर दूँ तो ये ऐसे कंबाइन होके आ जा रहा है। तो ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि यहाँ पे जो फर्स्ट और सेकंड है वो तो नंबर टाइप है और जो कोड्स है वो स्ट्रिंग टाइप है। और ये JavaScript क्या कर रहा है कि खुद से, जिसको हम लोग इम्प्लिसिट कन्वर्सन बोलते हैं, तो उसमें ये खुद से नंबर को स्ट्रिंग में कन्वर्ट करके यहाँ पे शो कर दे रहा है। तो लेकिन अगर हमें जानना हो कि किसका टाइप क्या है तो उसके लिए भी JavaScript में है कि अगर आ, हम यहाँ पे टाइप ऑफ लिखें, टाइप ऑफ और किसी भी वेरिएबल का जो नाम है, जैसे यहाँ पे कोड्स है, अगर मैं कोड्स पास कर देता हूँ तो ये बता देगा कि इसका जो टाइप है वो स्ट्रिंग है। अगर मैं फर्स्ट को लिख के पास करूँ तो ये बता देगा कि इसका टाइप नंबर है। वैसे अगर इसमें और भी बहुत सारे टाइप होते हैं, जैसे मैं इज़ ट्रू करके कुछ ले लेता हूँ या इज़ चेक ले लेता हूँ और इसका मैं ऐसे ट्रू दे देता हूँ। तो अगर मैं इज़ चेक को पास करता हूँ यहाँ पे तो ये बताएगा कि ये बुलियन है। और ऐसे ही इसमें ऑब्जेक्ट भी होता है और फ्लोट इंटीजर सब आते हैं। तो ये सब फ्लोट इंटीजर जो है नंबर के अंदर में ही आता है। अगर मैं इसको ऐसे लिख दूँ सेवन ज़ीरो यहाँ पे एट सेवन ऐसा कुछ लिख दूँ तो ये फ्लोट हो गया, मतलब डेसिमल आ गया तो इसको फ्लोट में कहते हैं। और अगर मैं इसको प्रिंट कराऊँ, अगर मैं यहाँ पे इसको प्रिंट कराता हूँ तो अब देखिए कि जो हमारा आंसर है वो thirty one point five seven है, जो कि एक फ्लोट है, इंटीजर नहीं है। तो इसको अगर इंटीजर में कन्वर्ट करना हुआ, जैसे बहुत बार हमें डेटा पॉइंट्स में नहीं दिखाना होता है, तो उसके लिए हम लोग इसको कन्वर्ट कर सकते हैं और इसको इंटीजर में दिखा सकते हैं। तो वो हम लोग थोड़ी देर में समझेंगे। इस वीडियो में मैं बस आपको वेरिएबल को पूरा अच्छे से समझाना चाह रहा हूँ। यहाँ पे अगर मैं जो हमारा वैल्यू है उसको मैं let में भी ले सकता हूँ। यहाँ पे अगर मैं var को हटा के let कर लूँ तो हमारा आंसर बिल्कुल सेम होगा, कोई डिफरेंस नहीं आएगा। हम लोग let या const, var के जगह let या const का यूज़ करते हैं। तो दोनों में डिफरेंस ये है कि जब भी हम आगे काम करेंगे तो हम लोग फंक्शन में काम करेंगे, और फंक्शन में जैसे ये एक फ़ाइल हुआ, इसके अंदर फंक्शन बनता है तो वो ऐसे कर्ली ब्रैकेट के अंदर आता है। यहाँ पे कुछ फंक्शन का नाम होता है, वो मैं आगे बताऊंगा, यहाँ पे आपको कंफ्यूज नहीं होना है। तो कुछ फंक्शन का नाम है जैसे सम है, और इसमें अगर मैं यहाँ पे कुछ यूज़ कर रहा हूँ तो यहाँ पे मुझे let use करना होगा क्योंकि इसका जो स्कोप है वो इसके अंदर होगा, तो इसलिए let का यूज़ होता है। और कांस्टेंट इसलिए यूज़ करते हैं क्योंकि किसी का वैल्यू है, जैसे फर्स्ट है, अब मैं नहीं चाहता हूँ कि फर्स्ट का वैल्यू चेंज हो, मैं इसको कांस्टेंट रखना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ पे var हटा के कांस्टेंट लिख लूँगा।
तो ये कांस्टेंट हो जाएगा। अभी भी हमारा रिजल्ट पे कोई इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा, जो हमारा रिजल्ट है वो सेम ही आएगा। मैं एक बार दिखा देता हूँ आपको, ये सेम आया। अब यहाँ पे अगर मैं कुछ चेंज करता हूँ, जैसे मैंने सेवन सेवन कर दिया और फिर से मैं देख रहा हूँ तो ये कुछ चेंज हो रहा है, मतलब ये सेम है, बस किसी चीज़ को स्टोर करने के लिए ये एक बॉक्स की तरह है। मतलब इसमें आप चाहे तो स्ट्रिंग, नहीं तो नंबर, नहीं तो बूलियन, कुछ भी स्टोर कर सकते हैं, जिसके थ्रू आप बाद में कुछ भी ऑपरेशंस परफॉर्म कर सकते हैं, जैसे कैलकुलेशन का हुआ, प्रिंटिंग का हुआ, कुछ भी आपको करना है तो उसके लिए आपको वेरिएबल चाहिए। और JavaScript में वेरिएबल हम लोग var, let और const के थ्रू डिफाइन करते हैं।